Hello everyone, welcome to O Level G S Adda. So आज इस पर्टिकुलर क्लास में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ten days ten topic series को, और आज हम बात करेंगे module code M four R five internet of things and its application के बारे में। तो ये आज आपका डे वन है। एक्चुअली मुझे ये क्लास ट्वेंटी एट से स्टार्ट करनी थी, लेकिन कल एक इवेंट था जिसमें मेरा जाना बहुत इंपॉर्टेंट था, इसीलिए कल मैं क्लास नहीं ले पाई। बट आप टेंशन ना लीजिए, आपके टेन डेज मैं आराम से कंप्लीट कर दूंगी। संडे को मैं एडजस्ट करके दो क्लासेस ले लूँगी, ठीक है। तो आपके टाइम पर सारे टॉपिक्स कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो आज आप इस क्लास को समझिए और हम इसी तरीके से रोज एक एक टॉपिक्स पढ़ेंगे और साथ ही साथ उस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं वो हम साथ के साथ डिस्कस करते चलेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और बात करते हैं आज introduction overview of internet of things I O T के साथ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे connecting everyday things embedded with electronics, software and sensors to internet, enabling to collect and exchange data without human interaction called as Internet of Things I O T. तो सबसे पहले हम समझेंगे इंटरनेट ऑफ थिंग्स या I O T का मतलब क्या होता है, क्योंकि ये आपका सिलेबस है पूरा, ये आपका एक मॉड्यूल है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, जो भी डिवाइसेस, जो भी थिंग्स आपके आसपास अवेलेबल है एवरीडे लाइफ में, चाहे वो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स में हो या वो कोई सॉफ्टवेयर हो या फिर वो कोई सेंसर्स हो, अगर आप उन्हें इंटरनेट से कनेक्ट कर पा रहे हो और इंटरनेट से कनेक्ट करने के बाद वो सारी थिंग्स डेटा को कलेक्ट या एक्सचेंज कर पा रही है बिना किसी ह्यूमन के इंटरेक्शन या इंटरवेंशन के, तो उसे हम बोलते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ठीक है। तो बेसिकली आप क्या कर रहे हो, अपने डिवाइसेस को स्मार्ट बना रहे हो, ठीक है। स्मार्टली वो डेटा को एक्सचेंज या कलेक्ट कर पा रहे हैं आपके सराउंडिंग में से, आपके एनवायरनमेंट में से, ठीक है। तो यहाँ पे देखो केविन एश्टन, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट नाम है आपके लिए, ठीक है। Kevin Ashton is an innovator and consumer sensor expert who coined the phrase internet of things. तो इन्होंने पहली बार इस टर्म को बताया था लोगों को, ठीक है। The internet of things जो ये टर्म है, जो फ्रेज है, इसको बताने वाले थे केविन एश्टन। और in the year nineteen ninety nine में इन्होंने पहली बार इस फ्रेज को डिफाइन किया था during his work at Procter and Gamble, ठीक है। तो प्रॉक्टर एंड गैम्बल एक ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पे काम करते टाइम उन्होंने पहली बार नाइनटीन नाइंटी नाइन में इस फ्रेज को बताया था लोगों को, to describe the network connecting objects in the physical world to the internet. तो इन्होंने डिस्क्राइब किया था एक ऐसा नेटवर्क जो कि बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स जो कि आपके फिजिकल वर्ल्ड में एग्जिस्ट करते हैं उन्हें जोड़ के बनाया गया है और उन सारे ऑब्जेक्ट्स को जोड़ा गया है इंटरनेट से, ठीक है। तो उनका एक कनेक्शन बनाया था इन्होंने और उसको नाम दिया था the internet of things, ठीक है। तो आप ये ईयर और इनका नाम अच्छे से याद करना, यहाँ से क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, ठीक है।
अब देखो यहाँ पे the term things in the internet of things refers to anything and everything in day to day life. तो जो यहाँ पे इंटरनेट ऑफ थिंग्स में थिंग्स होती है ना, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कोई भी चीज़, एनीथिंग और एवरीथिंग जो भी आपकी डे टू डे लाइफ में एग्जिस्ट करती है, वो सारे थिंग्स जो कि इंटरनेट से कनेक्ट हो सकते हैं या फिर इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं, वो सारे डिवाइसेस कहलाएंगे आपके थिंग्स। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स में जो थिंग्स हैं वो सारे वो डिवाइसेस होते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखो, I O T is an advanced automation and analytics system which deals with artificial intelligence, sensors, networking, electronic cloud messaging etcetera. तो देखो I O T के पीछे जो बैकबोन है जिस पर बेस्ड I O T काम करता है, वो सारे कंसेप्ट कौन-कौन से हैं? वो है आपका artificial intelligence, sensors, networking, electronic and cloud messaging etcetera. तो देखो सबसे पहले आपको समझना होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है। तो देखो आप सब लोग जानते हो कि आप ट्वेंटी ट्वेंटी में हो इस वक्त, ठीक है। तो ये आपके कंप्यूटर्स की फिफ्थ जनरेशन कहलाती है, ठीक है। तो आज हम काम कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे और I O T जैसे इम्पोर्टेंट फील्ड्स में, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या होता है, I O T के पीछे जो टर्म्स काम करती है ना, वो आपकी होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। मतलब आर्टिफिशियली आप किसी ऑब्जेक्ट, किसी मशीन को इंटेलिजेंस प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। एक ऐसी मशीन, एक ऐसा ऑब्जेक्ट जिसके पास खुद का कोई दिमाग नहीं है, कोई सेंस नहीं है, लेकिन आर्टिफिशियली हम उसके अंदर इंटेलिजेंस को पैदा कर रहे हैं ताकि वो चीज़ों को एनालाइज कर सके और एक ह्यूमन की तरह फैसला ले सके, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारे टर्म्स काम करती है आपके I O T के पीछे, to deliver complete system for the product और सर्विसेज। और इन्हीं की हेल्प से आप एक कंप्लीट सिस्टम को डिलीवर कर पाते हो सर्विसेज के लिए, ठीक है। The system created by I O T has greater transparency, controlled and performance. तो जो भी सिस्टम I O T की हेल्प से क्रिएट होते हैं वहाँ पे ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी है, ठीक है, वहाँ पे आपसे कुछ भी छुपा नहीं रहता है, कंट्रोल अच्छा है और परफॉर्मेंस भी उसकी हाई होती है, एफिशिएंसी हाई होती है, ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं एग्जाम्पल की, और एग्जाम्पल की हेल्प से आप समझ पाएंगे किस तरीके से हम I O T को यूज़ करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में आजकल, ठीक है। तो देखो यहाँ पे as we have a platform such as a cloud that contains all the data through which we can connect all the things around us, ठीक है। तो क्लाउड एक टर्म होती है जो हम कंप्यूटर्स में यूज़ करते हैं। क्लाउड का मतलब क्या होता है? डब्ल्यू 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 मतलब वर्ल्ड वाइड वेब। इंटरनेट पे एक ऐसी स्टोरेज की जगह, एक ऐसी प्लेस जहाँ पे आप अपने डेटा को रख सकते हो और उस डेटा की हेल्प से आप अपने थिंग्स को, जो आपके ऑल अराउंड चीज़ें हैं, उन्हें कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल बात करते हैं एक घर की, a house where we can connect our home appliances such as air conditioner, light etcetera. तो एक ऐसा घर जिसके अंदर हम होम अप्लायंसेस को, जैसे कि होम होम में आपका होता है एयर कंडीशनर, लाइट एक्सेट्रा, इनको आपस में कनेक्ट कर सकते हैं इंटरनेट की हेल्प से, ठीक है। और ये सारी चीज़ें मैनेज होगी आपके एक ही सेम प्लेटफॉर्म मतलब क्लाउड पे। Since we have a platform, so we can also connect our car, track its fuel meter, speed level and also track the location of the car. तो देखो अगर आपके पास एक क्लाउड है, एक प्लेटफॉर्म है, तो उसकी हेल्प से आप अपने कार को भी कनेक्ट कर पाओगे और उसका फ्यूल मीटर ट्रैक कर सकते हो, उसका स्पीड लेवल क्या है और इवन उसकी लोकेशन, वो इस टाइम किस पर्टिकुलर लोकेशन पे प्रेजेंट है, आप वो भी निकाल सकते हो, ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो देखो इस तरीके से आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो कि क्लाउड की हेल्प से आपने होम को और कार को कनेक्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ए सी है आपका, ठीक है, आपके लाइट्स हैं और कार में आपके पास उसका फ्यूल मीटर, उसका स्पीड लेवल, इवन उसकी लोकेशन भी आप ट्रैक कर सकते हो क्लाउड की हेल्प से, ठीक है। तो इतना हेल्पफुल होता है आपका आईओटी आपकी लाइफ में, ठीक है। अब बात करते हैं आईओटी इकोसिस्टम के बारे में। तो देखो आईओटी इकोसिस्टम को समझना इंपॉर्टेंट है। और क्या होता है I O T ecosystem? The I O T ecosystem is not easy to define, ठीक है। आईओटी के इकोसिस्टम को डिफाइन करना इतना आसान नहीं है because इसकी कोई भी एग्जैक्ट पिक्चर अवेलेबल नहीं होती है, क्योंकि इसकी वास्टनेस, इसकी पॉसिबिलिटी इतनी ज़्यादा है कि हर एक फील्ड में आज इसका यूज़ हो रहा है, ये बहुत एक्सपेंड हो रहा है डेली, ठीक है। However, the I O T ecosystem is a connection of various kind of devices. अगर हम बात करें इन डिटेल नहीं, बस ऊपर ऊपर से कि क्या मतलब होता है आईओटी इकोसिस्टम टर्म का, तो इसका मतलब क्या होता है, एक ऐसा कनेक्शन जो कि वेरियस काइंड ऑफ डिवाइसेस को जोड़कर बनाया गया है जो कि सेंस कर पा रहे हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे I O T ecosystem is a connection of various kind of devices that sense and analyze data and communicates with each other over the network. तो ऐसा कनेक्शन जो बहुत सारे अलग अलग काइंड के डिवाइसेस को जोड़ के बनाया गया है, जो डेटा को सेंस कर पा रहे हैं, एनालाइज कर पा रहे हैं और कम्युनिकेट कर पा रहे हैं आपस में डिवाइसेस एक दूसरे को ओवर the network, मतलब इंटरनेट का इस्तेमाल करके। In the I O T ecosystem the user uses smart devices, ठीक है। आईओटी इकोसिस्टम में यूजर जो हम लोग हैं वो यूज करते हैं स्मार्ट डिवाइसेस जैसे कि आपका स्मार्टफोन, टैबलेट, सेंसर्स एक्सेट्रा, ठीक है, to send the command और request to devices for the information. तो हम यूज करते हैं स्मार्ट डिवाइसेस और उससे हम सेंड करते हैं कमांड या फिर रिक्वेस्ट डिवाइसेस को इंफॉर्मेशन लेने के लिए डिवाइसेस से, ठीक है, ओवर the network. Clear हो गया।
The device response, और डिवाइस रिस्पॉन्स देता है हमें और परफॉर्म करता है कमांड को और सेंड करता है information back to the user. जो इंफॉर्मेशन यूजर मांग रहा है वो उसे वापस देता है उसका device through network after analysed. तो डेटा जो उसने कलेक्ट किया है उसे एनालाइज करने के बाद वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है बैक टू the user, ठीक है। The typical I O T system is shown in the image below. तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो इस इमेज में I O T ecosystem where the smarter devices send and receive data from the devices themselves in the environment that are integrate over the network and cloud computing. तो देखो यहाँ पे आपका ए सी, आपका वॉशिंग मशीन और आपके यहाँ पे लाइट, ये तीनों कनेक्टेड है किससे? क्लाउड से, मतलब आपके इंटरनेट से। और इंटरनेट से कनेक्टेड होने के बाद ये आपस में डेटा को शेयर कर पा रहे हैं, एनालाइज कर पा रहे हैं, कम्युनिकेट कर पा रहे हैं इंटरनेट की हेल्प से, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं building blocks of I O T. I O T के बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से थ्योरी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे four things form basic building blocks of the I O T system. तो आईओटी का बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक मिलता है चार चीज़ों की वजह से, ठीक है, sensors, processors, gateways and applications. तो ये चार होते हैं most important building blocks of I O T. Each of these nodes has to give its own characteristics in order to form a useful I O T system. तो इन चारों की ना बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होती है और इन चारों की हेल्प से आप एक यूजफुल आईओटी सिस्टम बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं सेंसर्स के बारे में। These form the front end of the I O T devices. तो आईओटी डिवाइसेस का फ्रंट एंड कहलाता है उसका सेंसर, ठीक है। तो आप यहाँ पे एक एक टर्म को समझना। These are so called things of the system, ठीक है। तो सेंसर्स ही होते हैं क्या आपके things of the system. Their main purpose is to collect data from its surrounding. तो सेंसर का मेन काम क्या होता है, सराउंडिंग में से जो आपका एनवायरनमेंट है वहां से डेटा को कलेक्ट करना, ठीक है, और give out data to its surrounding actuators, ठीक है। उसके बाद डेटा को प्रोवाइड कर देना एक्चुएटर को, ठीक है। तो एक्चुएटर्स और सेंसर हम इन डिटेल पढ़ेंगे आगे आने वाली क्लासेस के अंदर, ठीक है। These have to be uniquely identifiable devices with a unique I P address. तो ये जो डिवाइसेस है ना, ये आपके होते हैं यूनिक आइडेंटिफाइबल डिवाइसेस। इन सबके पास एक यूनिक I P address होता है जिसकी हेल्प से इंटरनेट जैसे लार्ज नेटवर्क पे आप इन्हें ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो इनको मिलता है यूनिक I P address, जैसे कि आपके फ़ोन का भी I P address होता है, आपके कंप्यूटर लैपटॉप सबका I P address होता है। These have to be active in nature, which means that they should be able to collect real time data. तो इनको हर वक्त एक्टिव होना पड़ता है और रियल टाइम जो अभी टाइम चल रहा है उस टाइम का डेटा ये कलेक्ट करते रहते हैं। These can either work on their own, autonomous in nature. तो सेंसर दो टाइप के होते हैं, या तो वो खुद से काम करते हैं बिना किसी ह्यूमन के, ऑटोनॉमस इन नेचर, अपने आप ही डेटा कलेक्ट कर लेते हैं, या फिर वो क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं, can be made to work by the user depending on their needs. मतलब यूजर की नीड्स के अकॉर्डिंग वो डेटा कलेक्ट करते हैं। जब यूजर उसे कमांड करता है तो यूजर कंट्रोल कर लेता है उस सेंसर को, उसके अकॉर्डिंग वो डेटा कलेक्ट करना स्टार्ट करते हैं। लेकिन ऑटोनॉमस का मतलब क्या होता है कि वो हर time real time data collect करते रहेंगे आपके एनवायरनमेंट में से, ठीक है। तो सेंसर्स का यहाँ पे एग्जाम्पल गिवन है, जैसे कि आपका gas sensor, water quality sensor, moisture sensors etcetera. तो हम सेंसर्स के टाइप्स भी पढ़ेंगे आगे आने वाले क्लासेस में, जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं प्रोसेसर्स के बारे में। Processors are the brain of I O T system. Processors कहलाते हैं ब्रेन ऑफ आपके आईओटी सिस्टम की। Their main function is to process the data captured by the sensors. अब जो डेटा सेंसर्स ने कलेक्ट किया है, कैप्चर किया है एनवायरनमेंट में से, उसका क्या करना है, उसे प्रोसेस करना है। जैसे कि आप सी पी यू की हेल्प से डेटा को प्रोसेस करते हो कंप्यूटर में, उसी उसी तरीके से यहाँ पर भी प्रोसेसर्स लगे होते हैं डिवाइसेस के अंदर, जो कि आपके डेटा जो आपने कैप्चर किया है सेंसर से उसे एनालाइज करते हैं, उसे प्रोसेस करते हैं, ठीक है। So as to extract the valuable data, because देखो जो इंफॉर्मेशन सेंसर्स कलेक्ट कर रहा है ना वो बहुत वास्ट होती है, उसमें से हमें जो यूजफुल जो वैल्यूएबल डेटा चाहिए उसे हम निकाल लेते हैं, क्योंकि जो डेटा आपका सेंसर्स ले रहा है उसमें बहुत सारी एरर्स भी तो हो सकती है, तो वो होता है आपका रॉ डेटा। तो रॉ डेटा में से वैल्यूएबल डेटा निकालने का काम करता है आपका प्रोसेसर, ठीक है। So in a word we can say that it gives intelligence to the data. तो हम कह सकते हैं प्रोसेसर इंटेलिजेंस प्रोवाइड करता है आपके डेटा को। क्या आपको इंटेलिजेंट डेटा चूज करना है ये डिसाइड करेगा आपका प्रोसेसर, ठीक है। तो processor mostly work on real time basis, processor real time पे काम करते हैं and can be easily controlled by the application, और एप्लीकेशंस की हेल्प से आप आराम से कंट्रोल कर पाओगे अपने प्रोसेसर्स को। These are also responsible for securing the data that is performing encryption and decryption of data. तो प्रोसेसर आपके डेटा को सिक्योर भी रखते हैं। इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन क्या होता है, देखो जब आपने देखा होगा आप कभी लॉगिन करते हो, वहां पे आप डालते हो पासवर्ड, तो पासवर्ड डालते वक्त वहां पे स्टार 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 आता है, क्योंकि वहां पे वो आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है, वो आपके डेटा को इंक्रिप्ट कर देता है, ठीक है। तो और जब कोई दूसरा यूजर उसे एक्सेस करता है तो वहां पे वो डिक्रिप्ट हो जाता है, ठीक है। तो एक एंड पे वो होता है इंक्रिप्ट और दूसरे एंड पे वो होता है डिक्रिप्ट। जैसे मान लो आप अपने यूजर आप अपने बैंक अकाउंट का कोई पासवर्ड डाल रहे हो, ठीक है, तो जो पासवर्ड है ना वो आप डाल रहे हो, लेकिन वो आपको स्टार्स की फॉर्म में दिख रहा है, लेकिन बैक एंड में जो आपका बैंक का इंटरफेस है वहां पर वो सेम पासवर्ड ही आएगा। Let suppose आपका पासवर्ड है सेवन एट फोर नाइन, ठीक है, तो सेवन एट फोर नाइन जो आप डाल रहे थे ना वो स्टार में आपके सामने आ रहा था, तो वो इंक्रिप्ट हो गया ताकि कोई दूसरा यूजर उसे नहीं देख पाए, ठीक है, सिक्योरिटी मिल जाए। लेकिन जब वो बैंक के इंटरफेस में जाएगा, जब लॉगिन कर रहे हो ना आप, तो बैंक के इंटरफेस पे वो वहाँ पे वो डिक्रिप्ट हो जाता है। तो इसे बोलते हैं इंक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन करना, डेटा को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। Embedded hardware devices, microcontroller etcetera are the ones that process the data because they have processors attached to it. तो देखो embedded hardware devices, microcontroller, ये सब इस्तेमाल होते हैं डेटा को प्रोसेस करने के लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने दो और बिल्डिंग ब्लॉक्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं गेटवेज के बारे में। Gateways are responsible for routing the process data, ठीक है। अब जो डेटा प्रोसेस किया है प्रोसेसर्स ने, उस डेटा को राउटिंग प्रोवाइड करते हैं आपके गेटवे, मतलब उन्हें उनकी प्रॉपर लोकेशन पे सेंड करते हैं कौन, गेटवे, ताकि उस डेटा का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो सके, ठीक है। In other words we can say that gateway helps in to and fro communication of the data. तो डेटा की मूवमेंट, डेटा का टू एंड फ्रो कम्युनिकेशन करने के लिए इस्तेमाल करते हैं गेटवे का, ठीक है। It provides network connectivity to the data. तो हम बोल सकते हैं कि डेटा को नेटवर्क कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है उसका gateway. Network connectivity is essential for any I O T system to communicate. तो देखो कम्युनिकेशन करने के लिए नेटवर्क कनेक्टिविटी एक बहुत इंपॉर्टेंट नीड है, ठीक है, एक असेंशियल नीड है। तो LAN, WAN, PAN etcetera are the example of network gateways. अब लैन क्या होता है, लोकल एरिया नेटवर्क, वैन क्या होता है, वाइड एरिया नेटवर्क, और पैन क्या होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क। तो ये कुछ एग्जाम्पल है नेटवर्क गेटवेज के। आप module M two R five के लास्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे इन सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, ठीक है। तो लैन पढ़ेंगे, वैन पढ़ेंगे और पैन भी पढ़ेंगे। बात करते हैं लास्ट बिल्डिंग ब्लॉक की, तो वो होते हैं आपके applications. Applications form another end of the I O T system, ठीक है। तो फ्रंट एंड बनाते हैं आपके सेंसर्स और दूसरा एंड आपका फॉर्म करते हैं कौन, एप्लीकेशंस, ठीक है। Applications are essential for proper utilization of all data collected. तो जो भी डेटा आपका सेंसर्स के द्वारा कलेक्ट किया गया, प्रोसेसर्स के द्वारा एनालाइज किया गया या प्रोसेस किया गया और गेटवेज के द्वारा उसे नेटवर्क कनेक्टिविटी मिली, अब उस डेटा का प्रॉपर यूटिलाइजेशन करेगा कौन, उसकी एप्लीकेशन, ठीक है। तो these cloud based applications which are responsible for rendering the effective meaning to the data collected. तो डेटा जो कलेक्ट होके आया है उसको एक इफेक्टिव मीनिंग प्रोवाइड करता है कौन, cloud based applications. Applications are controlled by users. तो यूजर्स कंट्रोल करते हैं उन एप्लीकेशंस को और पर्टिकुलर सर्विस के लिए उस डेटा का यूज करते हैं, ठीक है। Example of applications are home automation apps, ठीक है। तो अगर बात करें एग्जाम्पल ऑफ एप्लीकेशंस की, तो वो आपकी होती है होम ऑटोमेशन ऐप्स।
security systems, industrial control hub etcetera, ठीक है। तो यहाँ पे इस टाइप से आप डायग्राम भी एग्जाम में बना के आ सकते हो, ठीक है, इस क्वेश्चन में। तो देखो यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं एक सिंपल एग्जांपल, तो देखो आप एप्लीकेशन की हेल्प से अपने घर में लगे एसी को भी कंट्रोल कर सकते हो। जैसे मान लो आप अपने घर के पाँच सौ मीटर की रेंज में हो और आप चाहते हो घर पहुंचने से पहले आपका रूम कूल हो जाए, ठीक है, गर्मियों का मौसम है, आप चाहते हो घर में जाने से पहले आपका रूम क्या हो जाए, कूल हो जाए। तो उसके लिए आप क्या करोगे, अपने एप्लीकेशन से जो इंटरनेट से कनेक्ट है और आपका आपका एसी जो इंटरनेट से इनेबल्ड है, उससे आप अपने एसी को क्या करोगे, कंट्रोल करोगे, ठीक है। वो क्या करेगा, आपका एसी, उसके अंदर सेंसर्स लगे होते हैं और सेंसर की हेल्प से वो आपके रूम के टेम्परेचर को एक्सेस करेगा, उसे उसे क्या करेगा, उसको एनालाइज करेगा, ठीक है, और उसके बाद आपको डेटा प्रोवाइड करेगा, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन की हेल्प से आप उसकी सेटिंग्स को चेंज कर सकते हो, आप टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हो, ठीक है, और भी अदर सेटिंग्स आप कर सकते हो। तो इससे क्या हो जाएगा, जैसे आप घर पहुंचोगे उससे पहले ही आपका रूम कूल हो गया। तो इन सारे एप्लीकेशंस में आप देख पा रहे हो आईओटी कितना यूजफुल है हमारे लिए, ठीक है। तो I hope so आपको आज की क्लास के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ में आ रहे होंगे। अगर किसी भी पॉइंट पे कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, वहां पे रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप सबके लिए इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, पेड वीडियो कोर्सेज अवेलेबल। तो module M three R five Python programming language and module M four R five internet of things I O T के लिए पेड वीडियो कोर्सेज अवेलेबल और उसके साथ आपको मिलेंगे कंप्लीट ई नोट्स। तो अगर आप चाहते हैं नोट्स लेना तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं, ठीक है। आप ई नोट्स भी ले सकते हैं और आप वीडियो कोर्स भी ले सकते हैं। और साथ ही साथ जो स्टूडेंट सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए इस बार पेपर देंगे वो भी नोट्स ले सकते हैं और वो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Hindi medium as well as English medium में नोट्स अवेलेबल है, ठीक है। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस क्वेश्चंस के बारे में। जो भी हमने आज पढ़ा है उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चंस है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन देखो, ये थ्योरी क्वेश्चन है। What are things in I O T domain? I O T domain में थिंग्स क्या होती हैं? What is meant by connected things? तो देखो I hope so आज के थ्योरी पढ़ने के बाद आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे अपने वर्ड्स में। तो ऐसे थ्योरी क्वेश्चन आपको फाइव सेवन मार्क्स में मिल सकते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। सो I hope so आप इसका आंसर लिख पाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखो, which of the following is not a main element of I O T? तो आईओटी का मेन एलिमेंट कौन सा नहीं है? Option number A is people, option B is process, option C is security या फिर ऑप्शन डी थिंग्स। तो थिंग्स तो होता ही है, प्रोसेस भी होता है, पीपल भी होते हैं, लेकिन सिक्योरिटी इसका मेन एलिमेंट नहीं होता है, ठीक है। तो आईओटी सिक्योरिटी को हम पढ़ेंगे इन डिटेल आपके नेक्स्ट आने वाले वीडियोस के अंदर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है option number C security. The term internet of things was coined by first, ठीक है। तो पहली बार इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो टर्म है उसे किसने कॉइंड किया था, किसने उसे डिफाइन किया था? तो आप सब लोग जानते हैं इनका नाम, क्योंकि अभी हमने इन्हें डिस्कस किया था। तो जो भी स्टूडेंट्स इनका नाम जानते हैं वीडियो को पॉज करके आंसर दीजिए और उसके बाद आंसर मैच करेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है केविन एश्टन, ठीक है। तो इनका नाम आप याद कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट क्वेश्चन है आपका, the term I O T was coined in. तो टर्म जो आईओटी है वो किस ईयर में कॉइंड हुई थी? तो मैंने कहा था ईयर भी इंपॉर्टेंट है और इनका नाम भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे राइट आंसर है नाइनटीन नाइंटी नाइन में पहली बार इन्होंने आईओटी को डिफाइन कर दिया था और तभी से इस पर काम होना स्टार्ट हो गया था, ठीक है। और आज भी हम इसी पर ही काम कर रहे हैं और नए नए एप्लीकेशंस रोज आप देख पा रहे हो जो आईओटी पर बेस्ड है, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, मेरी मेहनत अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए इन वीडियोस को और सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से Olevel G S Adda YouTube channel को। और आगे आने वाले सारे वीडियोस प्रैक्टिस टेस्ट के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और टेलीग्राम पे हमें फॉलो करने के लिए, हमसे जुड़ने के लिए आप इस दिए गए लिंक पर विजिट करें और हमें वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। तो होप सो आपको अच्छा लगा होगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल the best. Exam की तैयारी अच्छे से करिए, एग्जाम बहुत पास है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.